Hello friends, welcome to Kotputli Law Education. आज हम देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट्स को जो 2023 के थे और जो landmark जजमेंट्स हैं जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। अगर हम एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे landmark जजमेंट्स देखते हैं सुप्रीम कोर्ट के, तो बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट्स माने जाएंगे, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशंस और जो आपका आर्बिट्रेशन है, काफ़ी सारे जो एक्ट्स हैं आपके उनसे रिलेट करेंगे। ठीक है, तो आपको जो ये landmark जजमेंट्स हैं ये आप नोट भी कर लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाले एग्ज़ाम्स में हेल्प मिल जाएगी। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स जो इम्पोर्टेंट है। आगे भी आपको क्लासेस करवा दी जाएंगी ईयरली जजमेंट्स की। अभी जितने इम्पोर्टेंट्स हैं उनको आप नोट कर लीजिएगा। तो आगे भी ऐसी अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी प्रेस कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। साथ ही आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां भी आपको legal updates, entrance exam updates और भी आपको सारे जो लीगल सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स हैं सभी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाती है। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं। ये जो केस है Vivek Narayan Sharma versus Union of India 2023 का, ये जब नोटबंदी हुई थी उससे रिलेटेड केस है ये 2016 का। ठीक है, तब से ही ये चलता आ रहा है। ठीक है, उस मतलब उस योजना से रिलेटेड है जब नोटबंदी हुई थी। तो देखो सेंटर 2006 जो स्कीम थी नोटबंदी की, इन ए फोर जो मेजॉरिटी के साथ, मतलब चार अनुपात एक की मेजॉरिटी से ये जो केस था उसके बहुमत से बरकरार रहा। 2016 की नोटबंदी योजना को चार अनुपात एक के बहुमत से बरकरार रखा। माना कि नोटबंदी संघ के घोषित उद्देश्यों के अनुरूप थी और इसे उचित तरीके से लागू किया गया था। ठीक है, इसका जो इम्प्ली इम्प्लीमेंटेड हुआ था रीजनेबल मैनर्स बताए गए हैं। ठीक है, और फिर फिर केस था कॉमन कॉज, ठीक है, सोसाइटी का वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। इसमें था कि जो यूथेनेसिया होती है, मतलब इच्छा मृत्यु होती है, judgment guideline modify by Supreme Court, मतलब जो इच्छा मृत्यु निर्णय दिशा निर्देश सुप्रीम कोर्ट द्वारा संशोधित करके उन्होंने कहा with hold life support simplified, मतलब जीवन समर्थन रोकने की प्रक्रिया सरल की गई। इस केस में गाइडलाइंस दी थी। ठीक है, इसमें कहा था कि the bench simplify the process to withdraw life support for a terminally ill patient by allowing a two-tiered process of authorizing passive euthanasia। मतलब इसमें बताया कि जो बेंच ने निष्क्रिय इच्छा मृत्यु को अधिकृत करने के लिए दो स्तरीय प्रक्रिया की अनुमति देकर एक असाध्य रूप से बीमार रोगी के लिए जीवन समर्थन वापस लेने की प्रक्रिया को सरल बना दिया। ठीक है।
फिर एक केस था शिल्पा शैलेश वर्सेस वरुण श्रीनिवासन, ठीक है, इसमें था कि grant of divorce under article 142 of constitution on ground of irretrievable breakdown of marriage, मतलब विवाह के अपूर्णीय विघटन के आधार पर संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत तलाक को मंजूरी दी थी। The bench held that in exercise of power under article 142 का जो क्लॉज फर्स्ट है of the constitution of India has the discretion of dissolve the marriage on the ground of its irretrievable breakdown. मतलब इसमें माना गया कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 142 का जो उपबंध एक है उसके तहत शक्ति का प्रयोग करते हुए सर्वोच्च न्यायालय के पास विवाह के अपूर्णीय टूटने के आधार पर इसे भंग करने का विवेकाधिकार है। ठीक है, इसमें बताया गया the discretionary power is to be exercise to do complete justice to the parties wherein Supreme Court is satisfied that the fact established show that the marriage has completely failed and there is no possibility that the party will cohabitate together and continuations of the formal legal relationship is unjustified. इसमें बताया गया कि जो मतलब कंप्लीट जस्टिस होना चाहिए, ठीक है, मतलब इसमें विवेकाधीन शक्ति का प्रयोग करके पार्टियों को पूर्ण न्याय देने के लिए किया जाना है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट संतुष्ट है कि स्थापित तथ्यों से पता चलता है कि विवाह पूरी तरह से विफल हो गया है और ऐसी कोई संभावना नहीं है कि एक पार्टी, मतलब जो पार्टी है वो एक साथ रहेगी, मतलब हस्बैंड वाइफ, और अगर हम देखें कोई पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही, साथ ही में अगर कोई औपचारिकता देखें, ठीक है, तो औपचारिकता जारी रहेगी, कानूनी संबंध अनुचित है। इसके अलावा ये भी कहा गया कि अगर रिलेशनशिप जो अनजस्टिफाई है, further it was said that court as a court of equity is required to also balance the circumstances and background in which the party opposing the dissolution is placed. ठीक है, इसमें ये कहा कि समानता की अदालत के रूप में न्यायालय को उन परिस्थितियों और पृष्ठभूमि को भी संतुलित करना आवश्यक है जिसमें विघटन का विरोध करने वाली पार्टी को रखा गया। तो ये शिल्पा शैलेश बनाम वरुण श्रीनिवासन का केस था। फिर केस है Charan Singh versus state of Uttarakhand 2023 का, जिसमें women unnatural death in matrimonial home within seven year of marriage not sufficient to convict husband in law of dowry death, Supreme Court. शादी के सात साल के भीतर वैवाहिक घर में महिला की अप्राकृतिक मौत दहेज हत्या के लिए पति या ससुराल वालों को दोषी ठहराने के लिए पर्याप्त नहीं है। मतलब उसमें आपको प्रॉपर जो जैसे प्रूफ भी होना चाहिए, ठीक है। तो इस केस में बताया कि the bench of Abhay S Oka and Rajesh Bindal J J held that mere, mere death of the deceased being unnatural in the matrimonial home within 7 year of marriage will not be sufficient to convict the accused under section 304B and 498A IPC if the cruelty or harassment has not been proved to be some soon before the death. मतलब अभय एस ओका और राजेंद्र राजेश बिंदल जे जे की पीठ ने कहा कि शादी के सात साल के भीतर वैवाहिक घर में अप्राकृतिक रूप से हुई मृतक की मौत ही आईपीसी की धारा 304 बी और चार सौ अट्ठानवे ए के तहत आरोपी को दोषी ठहराने के लिए पर्याप्त नहीं होगी। मृत्यु से तुरंत पहले क्रूरता या उत्पीड़न साबित इस केस में नहीं हुआ था, ठीक है, और अप्राकृतिक मौत थी पर उसमें कुछ भी इन लॉज के अगेंस्ट कुछ भी साबित नहीं हुआ था, इस वजह से ये डेथ है जो इनके अंडर नहीं आती दोनों सेक्शंस के। फिर केस है right of children from null and void marriage, मतलब शून्य व शून्य विवाह से बच्चों के अधिकार, ठीक है। तो ये केस था रेवना सिद्धियप्पा वर्सेस मल्लिकार्जुन 2023 का। इसमें इशू था कि whether a child born from a marriage that is null and void under the Hindu Marriage Act 1955 is entitled to ancestral coparcener property or only to self-earned separate property of parents, and has held that when an individual fall within the protective ambit of subsection 1st or subsection 2 of section 16 of the Hindu Marriage Act, they would be entitled to right in or the absolute property of the parents and no other person. इसमें बताया कि doctor D Y Chandrachud, J B Pardiwala और मनोज मिश्रा, इसमें तीन जो बेंच थी, तीन जजों की, ठीक है, इस मुद्दे का निपटारा कर दिया और कहा कि जो हिंदू विवाह अधिनियम 1955 है उसमें अमान्य विवाह से पैदा हुआ बच्चा हकदार है, पैतृक हो या फिर सेपरेट प्रॉपर्टी हो, ठीक है, या केवल माता पिता की जो खुद की जो सेल्फ अर्न प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, वो हो, ठीक है, या फिर कोई अलग से प्रॉपर्टी हो, ठीक है, पृथक हो, ठीक है। ये माना गया कि वो कोई व्यक्ति जो हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 16 में जो उसका फर्स्ट और सेकंड जो उसका सेक्शन है 16 का, ठीक है, वो सुरक्षात्मक दायरे में आता है और जो माता पिता की पूर्ण संपत्ति या किसी अन्य व्यक्ति के अधिकारों के हकदार होंगे। तो इसमें संपत्ति के अधिकार को बताया है कि जो वॉइड मैरिज होती है उनसे अगर बोर्न होते हैं चाइल्ड तो उनके लिए। तो ये फाइव केसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम के पर्पज़ से भी इम्पोर्टेंट है, एलएलबी के पर्पज़ से भी, एंट्रेंस एग्ज़ाम, हर एग्ज़ाम के पर्पज़ से इम्पोर्टेंट है, जहाँ भी सुप्रीम कोर्ट के landmark जजमेंट्स जो रिसेंटली आते हैं।